वेल, ये वीडियो आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसका रीजन ये है कि अगर आप लोग stock market में trade करते हैं और आपको ये नहीं पता कि हम कैश में trade करें या फिर फ्यूचर्स में trade करें या फिर ऑप्शंस में trade करें, कहां से हमें मैक्सिमम प्रॉफिट होगा, तो ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप नए हैं और आप फाइनेंस और stock market के बारे में और भी बहुत कुछ सीखना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पे क्लिक करिए, जिससे आने वाली एक भी वीडियो आप मिस ना करें, क्योंकि हम अभी आपके लिए बहुत सारा वैल्यूएबल कंटेंट फ्री में आपको डिलीवर करने वाले हैं। सो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। और आज हम जो सीखने वाले हैं कि भैया कैश में trade करें, फ्यूचर्स में trade करें या ऑप्शंस में trade करें, इसे हम सीखेंगे। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू सिखाऊंगा जिससे आपकी क्लैरिटी और भी ज़्यादा बढ़ेगी। अब मैं यहाँ पर आपको कैश, futures एंड options के बारे में बताऊं तो एक एग्जांपल ले लेते हैं। एग्जांपल ये है, मान लेते हैं आपने एक किसी जगह पे रियल एस्टेट में investment कर दी और एक करोड़ रुपए का आपने घर खरीद लिया। आपने जैसे ही घर खरीदा, आपको पता लगा यार अब मार्केट में ना तो मंदी आने वाली है। आपने जिस अपार्टमेंट के अंदर फ्लैट लिया वहां पे पाँच सौ ऐसे फ्लैट हैं जो बिके नहीं हैं और मान लेते हैं वो भी एक करोड़ रुपए के हैं, तो इन्वेंट्री बिल्डर की खड़ी हुई है पाँच सौ करोड़ रुपए की। अब आप ऐसा देखते हैं कि मार्केट में यार मंदी आने वाली है, रियल एस्टेट के प्राइस गिरने वाले हैं। आपने तो एक करोड़ का घर लिया, बट कुछ टाइम बाद आपको लग रहा है वो सिर्फ अस्सी लाख रुपए का रह जाएगा, लोग उसके अस्सी लाख से ज्यादा पैसे नहीं देंगे। तो अगर अस्सी लाख का रह जाएगा तो आपका क्या होने वाला है, आपका नुकसान होने वाला है, क्योंकि आपने एक करोड़ रुपए दे दिए। अब अस्सी लाख रुपए का अगर रह जाएगा तो बीस लाख का नुकसान हो जाएगा। क्या ऐसा पॉसिबल है कि आप पहले एक करोड़ रुपए में खरीदने की जगह बेच दें, सेल कर दें, और जब अस्सी लाख का हो जाए तो दोबारा खरीद लें? आप कहेंगे सर कैसी बातें कर रहे हैं, ऐसा थोड़ी होता है। ज्यादा रेट पे बेच दें, ज्यादा रेट पे हम खरीद सकते हैं, बट अगर कम हो जाएगा तो हमें फिर उसी रेट पे उसे सेल करना पड़ेगा अगर हमने बाय महंगा किया हुआ है। बट क्या उल्टा पॉसिबल है? आप कहेंगे पॉसिबल नहीं है, बट मैं आपको बताना चाहता हूं ये पॉसिबिलिटी है। इस एंगल से सोचिए कि बिल्डर ने आपको एक करोड़ का बेच दिया, बिल्डर ने आपको एक करोड़ का बेच दिया, आपने एक करोड़ दिए थे, बट जब अस्सी लाख का हो गया और मान लीजिए आपको पैसों की जरूरत आ गई और बिल्डर दोबारा बोलता है आपको चल यार मैं अस्सी लाख का खरीद लूंगा, तो बीस लाख का प्रॉफिट किसका हुआ? बीस लाख का प्रॉफिट हुआ बिल्डर का, क्योंकि उसने एक करोड़ आपसे पहले ले लिए थे और उसी चीज के बाद में आपको उसने अस्सी लाख पकड़ा है। आप कहेंगे हाँ ऐसा हो सकता है, बट रियलिटी में ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि जो लोग हैं वो अगर एक चीज महंगी खरीद लेते हैं तो अगर वो सस्ती हो जाती है और उन्हें उस वक्त पैसों की जरूरत होती है तो उन्हें बेचना पड़ता है सस्ते में और उनका नुकसान होता है, तो इसका उल्टा नहीं होता है। बट stock market में इसका उल्टा होता है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे। देखिए, जब हम कैश मार्केट की बात करते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ खरीद सकते हैं, बट अगर आप फ्यूचर एंड ऑप्शन मार्केट की बात करते हैं तो आप पहले बेचकर बाद में खरीद सकते हैं, आपके पास ये ऑप्शन आ जाता है। इसका मतलब ये हुआ, एग्जाम्पल के लिए आपने कोई अपना मनपसंद शेयर किया, आप कोई भी नाम ले लीजिए, आपने उसे खरीद लिया, अगर उसका रेट टूट जाता है और आप उसे बेचेंगे तो नुकसान होगा। आपका प्रॉफिट सिर्फ उसी कंडीशन पे होगा कि अगर शेयर का प्राइस ऊपर जाता है। बट futures and options में आप तब भी पैसा बना सकते हैं अगर शेयर का प्राइस गिरता है तो। तो अगर stock market में आपको ऐसा लगता है भैया मंदी आ गई या stock market टूट गई, क्रैश हो गई, तो नुकसान उन लोगों का होगा जो कैश के अंदर trade कर रहे हैं या futures and options में ट्रेंड के अपोजिट में trade कर रहे हैं। बट अगर वो ट्रेंड को फॉलो करते हुए trade कर रहे हैं तो वो पैसा बनाएंगे, नंबर वन। नंबर टू यहां पर क्या है कि आप shares के अंदर कितने भी shares ले सकते हैं, एक खरीदो, दो खरीदो, पांच खरीदो, दस खरीदो, कितने भी खरीद लो। बट futures and options के अंदर लॉट होता है। लॉट का मतलब होता है, एग्जाम्पल के लिए रिलायंस की हम बात करते हैं तो आपको रिलायंस का लॉट दिखेगा ढाई सौ का, अट्ठाईस सौ का अगर एक शेयर है तो आपको कम से कम ढाई सौ शेयर खरीदने पड़ेंगे। अब आप कहेंगे ढाई सौ शेयर सात लाख की investment हो गई अगर हम कैश में खरीदेंगे। बट फ्यूचर के अंदर आपको लेवरेज मिल जाता है। एग्जाम्पल के लिए आपको चार पांच गुना का लेवरेज मिल जाता है। आपने यहाँ पे, मैं आपको दिखाता हूँ एग्जाम्पल, अगेन आपको देखने से क्लैरिटी ज़्यादा मिलेगी। अगर हम फ्यूचर्स की बात करें तो अगर आप यहाँ पे Upstox के मार्जिन कैलकुलेटर पर जाएंगे, अगर आपके पास अभी तक डीमेट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में Upstox का लिंक है, फ्री में डीमेट अकाउंट आप खुलवा सकते हैं, Lifetime कोई चार्जेस नहीं है, एएमसी भी चार्ज नहीं करता Upstox. इसके अलावा लोग refer and earn से भी पैसे कमा रहे हैं, तो Upstox पे जाके फ्री में अपना डीमेट अकाउंट खुलवा लीजिए। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि एक्सचेंज हो गया एनएसई सेगमेंट फ्यूचर्स, टिकर हमारा है रिलायंस एंड एक्सपायरी है छब्बीस मई की, क्वांटिटी ढाई सौ की है क्योंकि लॉट साइज उतना ही है। तो यहाँ पे आपका जो टोटल मार्जिन रिक्वायर्ड है वो है वन लाख फिफ्टी फोर थाउजेंड। तो कहाँ सात लाख, कहाँ डेढ़ लाख, आपका यहाँ पर जो मार्जिन रिक्वायर्ड है वो one lakh fifty four thousand है ढाई सौ shares के हिसाब से। तो ये आपकी investment हुई। वहां पे आपकी investment कितनी हुई थी? वहां पे सात लाख की investment हुई थी। तो एक जगह पे सात लाख की investment, एक जगह पे वन लाख फिफ्टी फोर थाउजेंड की investment. अब अगर हम बात करें ऑप्शंस की, तो ऑप्शन के अंदर मान लीजिए आप अगेन खरीदते हैं क्योंकि आपको लगता है यहां से शेयर प्राइस बढ़ेगा। अब आपने कॉल ऑप्शन खरीदा, आपको पता है ऑप्शंस के अंदर कॉल और पुट दोनों खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। तो आपने कॉल ऑप्शन खरीदा, कॉल हम कब खरीदते हैं? जब हमें लगता है मार्केट बढ़ेगी। तो अगर आपने यहाँ पर खरीदा तो आप क्या देखेंगे, ऑप्शन का जो प्रीमियम है, एग्जाम्पल के लिए आपको दिखता है नब्बे रुपए का है, अगेन लॉट तो ढाई सौ का है, तो आपकी investment कितनी लग गई? आपकी लग गई बाईस हजार पांच सौ रुपए की investment.
तो साढ़े बाईस हज़ार की investment लगी, वहाँ पे आपकी one lakh fifty four thousand की investment लगी और यहाँ पे आपकी सात लाख की investment लगी। तो सात लाख, डेढ़ लाख और बाईस हज़ार, बाईस हज़ार पाँच सौ। तो आप एग्जैक्टली देख सकते हैं कि यहाँ पे एक तो जो हमें मार्जिन रिक्वायर्ड है, जो पैसा रिक्वायर्ड है, वो ऑप्शंस के अंदर कम है। और ऑप्शंस के अंदर अगर आपकी trade सक्सेसफुल नहीं होती तो आपका मैक्सिमम लॉस क्या है? आपका मैक्सिमम लॉस है जो आप प्रीमियम पे करते हैं। तो बाईस हज़ार पाँच सौ ज़्यादा का आपका नुकसान नहीं हो सकता, बट यहाँ पर और कैश में आपका ज़्यादा नुकसान हो सकता है। अब अगर हम चार्जेस की बात करें, मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि चार्जेस लोग कंसीडर ही नहीं करते। अगर आप एक बड़े अमाउंट से shares खरीद रहे हैं तो आपको ये ब्रोकरेज और चार्जेस को भी समझना पड़ेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ से देखने से ज़्यादा समझ आएगा। अब आप यहाँ पे ब्रोकरेज कैलकुलेटर में देखेंगे, डिलीवरी के अंदर हम 250 shares की बात कर रहे हैं कि हमने 250 shares खरीद लिए। तो 250 shares खरीदने के बाद आपने 2800 में खरीदे, उनतीस में बेच दिए। चलिए मान लेते हैं आपका नेट प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पर दिखाएगा कि भैया तेईस हज़ार दो सौ पचपन रुपये का आपका प्रॉफिट होगा। बट आप यहाँ पर देखिए सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स आपका चौदह सौ पच्चीस रुपये का है एंड टोटल चार्जेस अगर आप देखेंगे तो सत्रह सौ के आसपास हैं अगर आप डिलीवरी में खरीदते हैं। बट अगर आप सेम चीज़ को फ्यूचर्स में trade करते हैं और फ्यूचर्स में भी आप ढाई सौ shares खरीद लेते हैं तो लॉट है वहाँ पे अट्ठाईस सौ का खरीद के उनतीस सौ का बेचते हैं तो प्रॉफिट तो नियर अबाउट आपका वही तेईस चौबीस हज़ार के आसपास आएगा। बट यहाँ पे ये चौबीस हज़ार क्यों आया? क्योंकि आपका जो चार्जेस है वो कम हो गया। यहाँ पे सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स सिर्फ सेवेंटी टू रुपीज़ है, तो यहाँ पे टोटल जो आपके टैक्सेस एंड चार्जेस हैं वो सिर्फ वन एट्टी टू रुपीज़ है। तो आपको डिलीवरी में जहाँ पे आप shares खरीद रहे थे वहाँ पे आपको थोड़ा सा ज़्यादा आपको चार्जेस पे करने पड़ रहे हैं। तो लोग बहुत ज़्यादा इसके बारे में सोचते नहीं हैं, बट ओवरऑल आपको हर चीज़ से फ़र्क पड़ता है। एंड अगर आप इसे ही ऑप्शंस के अंदर देखेंगे तो एग्जांपल आपने ऑप्शंस के अंदर ढाई सौ क्वांटिटी वही है, नब्बे रुपये का खरीदा और अगर आपका मान लेते हैं वो बढ़ गया, अगर अट्ठाईस सौ का शेयर उनतीस सौ का चला गया तो यहाँ पे आपका ऑप्शन का जो प्रीमियम है वो भी बढ़ जाएगा, वो एक सौ नब्बे रुपये का हो गया। तो अगर ऐसा हुआ तो अगेन आपने चौबीस हज़ार रुपये कमाए, लगाए कितने थे? बाईस हज़ार, बाईस हज़ार पाँच सौ मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था नब्बे रुपये के हिसाब से। और यहाँ पर आपको सिर्फ जो टैक्सेस पे करने हैं वो और चार्जेस पे करने हैं वो है एक सौ सोलह। तो आपको ऑप्शंस के अंदर कंपैरेटिवली चार्जेस कम लगते हैं थोड़े से। तो अब आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे मैंने दिखाई है उसे समझते हैं। अगर अब आप ऑप्शंस के अंदर अपना नेट पीएनएल देखेंगे तो यहाँ पे आपने चौबीस हज़ार आठ सौ समथिंग कमाए, बाईस हज़ार पाँच सौ लगा के, क्योंकि यहाँ पे आपकी investment कम थी, आपने यहाँ पे लॉट में trade किया और यहाँ पे आपने सिर्फ प्रीमियम पे किया ऑप्शन का। फ्यूचर्स के अंदर अगर आपने सेम trading करी थी, मार्जिन वहाँ पे ज़्यादा रिक्वायर्ड था, one lakh fifty four thousand लगे थे आपके, बट यहाँ पर भी आपने चौबीस हज़ार आठ सौ के आसपास कमाए। और आपने सिमिलरली तेईस चौबीस हज़ार आपने इक्विटी में भी कमाए होंगे अगर आपका सौ रुपये का शेयर प्राइस बढ़ जाता है तो, तो यहाँ पर भी तेईस हज़ार समथिंग है, क्योंकि यहाँ पे चार्जेस ज़्यादा है इसलिए थोड़ा सा फर्क है। अब आपको यहाँ पर समझ क्या आया होगा कि एक तो यहाँ पर जो चार्जेस हैं थोड़े से ज़्यादा यहाँ पे लगते हैं, बट ये अगर आप लॉन्ग टर्म की बात करो, आज आपने अट्ठाईस सौ का खरीद लिया, ज़रूरी थोड़ी आप उनतीस सौ में बेचो, हो सकता है आज से पाँच साल के बाद रिलायंस पाँच हज़ार का हो जाए, तो अगर पाँच हज़ार का शेयर हो जाएगा तो भैया पैसा भी आपका डबल होता हुआ दिखेगा आपको। तो आप लॉन्ग टर्म के लिए कैरी कर सकते हो। तो यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड है आपके पास ऑप्शन। बट अगर हम यही सेम चीज़ की बात करें फ्यूचर्स के अंदर, तो आपको एक्सपायरी से पहले पहले एग्जीक्यूट करना है अपना ऑर्डर। सिमिलरली ऑप्शंस के अंदर भी आपको एक्सपायरी से पहले पहले एग्जीक्यूट करना है, उसके बाद आप दोबारा से अपनी पोजीशन बना सकते हो, वो एक अलग बात हो गई। बट अब अगर आप सिर्फ trade करते हो तो आपके पास, हर किसी के पास देखो, हर किसी की कैपेसिटी अलग है, पैसा सबके पास अलग अलग है। तो कोई हो सकता है सात लाख रुपए अफोर्ड कर सकता हो तो वो कैश में भी trade कर सकता है, बट अगर हमें डेढ़ लाख से trade करना है, फ्यूचर्स ऑप्शन है। और वहीं पर अगर सिमिलर trade, अगर हमारा विजन सेम है तो वो काम हमारा बाईस हज़ार पाँच सौ में भी हो सकता है, जो कि हमें सिमिलर प्रॉफिट ला के देगा। तो अभी हमने cash versus futures versus option समझा। आप अगर trade करते हैं तो आप कौन से सेगमेंट के अंदर trade करते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा, और ये भी जरूर बताइएगा क्यों करते हैं trade. एंड इससे होगा क्या कि बहुत सारे लोगों को आपके कमेंट्स पढ़ के सीखने को भी मिलेगा। तो आज हमने क्या समझा है futures and options के अंदर, cash versus futures versus options के अंदर किसमें trade करने के क्या फायदे और क्या नुकसान है, ये आज हमने सीखने की कोशिश करी है। अभी futures and options में आपको बहुत कुछ सीखना बाकी है, तो आप बने रहिए। मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो से बहुत सारे लोगों के डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। फाइनली इस वीडियो को प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए, सवाल आप अपने कमेंट्स में पूछ सकते हैं, नेक्स्ट वीडियोस में हम उन सवालों को आंसर करने की कोशिश करेंगे। फेसबुक पर वीडियो देखने फॉलो कीजिए, यूट्यूब पर देखने सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। I will see you in the next video. Till the time, अगर आपके पास अभी तक अपना डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में Upstox का लिंक है, फ्री में जाकर अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हो। And go self made.